आज की रेसिपी है निमकी namak pare, जो मैदे का बनता है और आटे का भी बहुत ही yummy बनता है। तो shanvikirasoihindi में आपका स्वागत है। तो एक बार बनाएंगे और महीनों तक खाएंगे, ऐसी रेसिपी मैं आपको आज बताऊंगी। बहुत ही क्रिस्पी और crunchy बनकर तैयार होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसको आप ट्राई एंगल या रेक्टेंगल शेप में इस तरीके से बेल के कट कर लेंगे। तो देखिए एक किलो हमने ये मैदा ले लिया है और इसको छान लिया है। उसके बाद हम इसमें घी डालेंगे। आप चाहे तो रिफाइंड का भी यूज कर सकते हैं। और ये ब्लैक पेपर है, काला मिर्च, तो इसको हम पाउडर बना लेंगे। अगर आपके पास पाउडर रेडीमेड है तो वो भी डाल सकते हैं। तो देखिए एक चम्मच हमने इसमें डाल दिया। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और एक ही चम्मच कलौंजी डाल दिया है, जिसको कई जगह मंगरेल भी बोलते हैं। और इस सबको अच्छे से हम मिलाएंगे। उसके बाद हम इसमें काला नमक डालेंगे एक चम्मच। आप चाहे तो नॉर्मल नमक भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से हम इसको मिलाएंगे जब तक ये हमें ऐसा लगे नहीं कि हाँ बिल्कुल, आ, इसका लाइट हो गया है वेट, तब तक हम इसको इस तरीके से मसलते रहेंगे, ताकि जो हमने इसमें घी डाला है वो अच्छे से मिल जाए, क्योंकि मेन यही होती है। तो थोड़ा घी मुझे कम लग रहा है तो इसलिए मैं थोड़ा सा और डाल दी हूँ, पर ज़्यादा नहीं डालेंगे। और थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर भी डाल दी हूँ। इससे क्या होगा कि और टेस्टी बनेगा। तो देखिए जब हम इसको मिला रहे हैं तो थोड़ी गुठली सी बन रही है ना, इसका मतलब है कि जो हमने इसमें घी डाला है या रिफाइंड, उसकी क्वांटिटी बिल्कुल इक्वल है। तो अब हम इसमें पानी बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा कर कर इस तरीके से मिलाएंगे। हम एक साथ पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो इसकी जो डो है वो पतली बनेगी। इसलिए हम इसको थोड़ा सा ही पानी इसमें थोड़ा-थोड़ा करके इस तरीके से मिलाकर इसको गूँथेंगे। इसको हमें थोड़ा हार्ड गूँथना है क्योंकि निमकी बना रहे हैं हम, namak pare, जो eveningsnacks है। शाम के टाइम आप इसको चाय के साथ ले, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो देखिए हमने इसको गूँथ लिया है और इसको पाँच से सात मिनट के लिए हम ढककर छोड़ देंगे। तो देखिए दस मिनट हो गया है, डो बिल्कुल रेडी है।
बेलने के लिए। तो हम इसमें रिफाइंड या घी का ही प्रयोग करेंगे बेलने के लिए। मैदा का प्रयोग नहीं करेंगे, नहीं तो जो जिसमें भी हम फ्राई करेंगे ना मैदा को का वो डस्ट जो है तेल में निकल जाता है। तो तेल इससे थोड़ा गंदा हो जाता है, ब्लैक ब्लैक दिखने लगता है तो इसलिए हम इसको रिफाइंड के या घी के सहायता से ही बेलेंगे और इस तरीके से काट लेंगे। इस बात का ध्यान रखें कि चारों तरफ़ जो हमने इसकी रोटी बनाई है वो बिल्कुल इक्वल होनी चाहिए, एक ही मोटाई में होनी चाहिए। और इस तरीके से काट लेंगे। अगर ज़्यादा पतला होगा तो पपड़ी सी बन जाएगी वो। देख सकते हैं हमने काट लिया है और इसको इस तरीके से रख लेंगे। देखिए इसकी जो मोटाई है इतनी होनी चाहिए। देख सकते हैं, ये देखिए इतनी होनी चाहिए। इससे पतले अगर हम बना बेलेंगे तो वो जो है ना वो कैड़ा हो जाता है। अभी ये चिपका हुआ है, जब हम तेल में डालेंगे तो बिल्कुल अलग-अलग हो जाएगा। तो मैं इसको फ्राई करने के लिए घी ही ले रही हूँ, बाकी आप इसको रिफाइंड में भी कर सकते हैं या ऑलिव ऑयल में भी कर सकते हैं, बट मस्टर्ड ऑयल में हम इसको फ्राई नहीं करेंगे। तो एक पीस डालकर मैं देख लेती हूँ कि घी अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं। तो घी अच्छे से बिल्कुल गर्म हो चुका है। तो मैं अब इसमें जो भी हमने बेल के काट के रखा था वो सारा डाल दूँगी और थोड़ा दूरी से डालें ताकि इसके छींटे पड़ते हैं, इसलिए सावधानी से। और हम इसको इस तरीके से चलाते रहेंगे बीच-बीच में। तो देखिए इसको ज़्यादा ब्राउन हम नहीं करेंगे, हल्का सा लाइट ब्राउन ही रखेंगे। तो देखिए बहुत ही इजी है और आप इसको आधे घंटे में बना सकते हैं और एक महीने तक खा सकते हैं, स्टोर कर कर रख सकते हैं और बहुत ही yummy टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो बाकी की जो भी डो बची हुई थी वो सबको मैं कट करके इस तरीके से बेल ली हूँ और छान लूँगी। इस तरीके से हम इसको चलाते हुए डीप फ्राई करेंगे।
तो मैं दो कलर से आपको दिखा सकती हूँ। आप ऐसा भी इसको छान सकते हैं और हल्का सा आप ज़्यादा डीप ब्राउन भी कर सकते हैं। तो दोनों तरीके से मैं छान के दिखा दी हूँ। जो भी आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से, देखने में आपको जैसा लगे उस तरीके से छान सकते हैं। तो इधर वाला थोड़ा ज़्यादा ब्राउन हो गया है और ये वाला हमने लाइट ब्राउन ही फ्राई किया है। तो अगर ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाय।